नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैं आप लोगों को बोला था कि मैं सिन्धु घाटी सभ्यता का दूसरा वीडियो आज के दिन डालूंगा। तो सिन्धु घाटी सभ्यता से हमारे कुछ थोड़े से डेटा छूट गए थे, वो हम लोग इस वीडियो में पूरा का पूरा कवर हो जाएगा ट्रिक के साथ। देखिए, अब सिन्धु घाटी सभ्यता में खुदाई से क्या क्या सामान मिला है। सिन्धु घाटी सभ्यता में खुदाई से क्या क्या सामान मिला है, तो सिंपल से है, राम जी मिल गए अपने को। कौन मिल गया? राम जी। सिन्धु घाटी सभ्यता में खुदाई से क्या मिला है, तो राम जी मिल गए। आर से है राइस, आर से क्या है? चावल। चावल के साक्ष्य मिले हमको। कहाँ कहाँ से मिले हैं? रंगपुर और लोथल से चावल के साक्ष्य मिल गए हैं। ए से है अग्निकुंड, ए से क्या मिला है? अग्निकुंड। एम से क्या मिला है? मनके। एम से क्या मिला है हमको? मनके। और जी से क्या मिला है? घोड़े के अस्थि पंजर। जी से क्या मिला है? घोड़े के अस्थि पंजर। मतलब सिन्धु घाटी सभ्यता में खुदाई से क्या मिला हमको? तो राम जी मिल गए हैं। आर से क्या है? राइस मतलब चावल। ए से क्या है? अग्निकुंड। एम से क्या है? मनके। और जी से क्या है? घोड़े के अस्थि पंजर। ठीक है, अब हम लोग सिन्धु घाटी सभ्यता से रिलेटेड, उनकी अर्थव्यवस्था से रिलेटेड कुछ चीज़ें देख लेते हैं। देखिए, कृषि। सिन्धु घाटी सभ्यता वालों को कपास उगाने वाले संसार के सर्वप्रथम व्यक्तियों में से माना जाता है। मतलब संसार में सबसे पहले कपास कहाँ उगाया गया था? तो सिन्धु घाटी सभ्यता में ही उगाया गया था। ठीक है, एक चीज़ याद रखना है, चावल उन लोग नहीं उगाते थे, लेकिन क्या है, रंगपुर और लोथल से चावल के प्रमाण मिले हैं। अभी थोड़ा देर पहले जो ट्रिक बताया था राम जी, तो खुदाई से मिला अवशेष में राइस भी था ना। ठीक है, तो कृषि में कपास उन लोग उगाते थे। ठीक है, साथ ही साथ उन लोग गेहूं भी उगाएंगे, जौ भी उगाएंगे, लेकिन क्या था, चावल उन लोग नहीं उगाते थे। चावल को क्या करते थे उन लोग? नहीं उगाते थे, लेकिन चावल का क्या है, रंगपुर और लोथल से क्या मिला है हमको? प्रमाण मिला है। पशुपालन के लिए अगर हम लोग देख लें तो पशुपालन के लोग बैल, गाय, भैंस, भेड़, बकरी, गधे, ऊँट, इन सबको पालते थे। लेकिन एक चीज़ है कि उन लोग घोड़े से परिचित नहीं थे, उन लोग घोड़े को नहीं जानते थे। बहुत बार एग्जाम में पूछा क्वेश्चन है, सिन्धु घाटी सभ्यता के लोग किस जानवर को नहीं जानते थे या किस जानवर को नहीं पालते थे, तो क्या है, घोड़े को नहीं जानते थे। लेकिन याद रखना है, घोड़े के अस्थियों का प्रमाण मिला है हमको। राम जी वाला ट्रिक में याद करो, लास्ट में जी था, घोड़े के अस्थि पंजर, तो घोड़े के अस्थियाँ मिली हुई है हमको, अस्थियों के प्रमाण मिले हैं। कहाँ से मिले हैं? सुरकोटड़ा से। कहाँ से मिला है? सुरकोटड़ा। सुरकोटड़ा से घोड़े के अस्थियों के प्रमाण मिले हम लोग को। ठीक है, याद रखना है इन लोगों को कि चावल के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? रंगपुर और लोथल से। और घोड़े के अस्थियों के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो सुरकोटड़ा से। अब देखिए, सिंधु घाटी के लोग किन किन धातुओं के बारे में जानते थे? अगला प्रश्न हो जाएगा, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किन धातुओं के बारे में जानते थे? तो सिंपल सा ट्रिक है, सोचता सिटी। क्या ट्रिक है? सोचता सिटी। क्या ट्रिक है? सोचता सिटी। सो से है अपना सोना, सो से क्या है?
सो से है सोना, चा से है चांदी, त से है तांबा, सी से है सीसा और टी से क्या है? टीना। टी से क्या है? टीन। मतलब सिन्धु घाटी सभ्यता के लोग क्या चीज़ को जानते थे? एकदम सिंपल सा ट्रिक है। अब जानेंगे तो सोचेंगे ना भाई, जानना है तो सोचना है और सोचना है तो सोचता सिटी के बारे में लोग जानते थे। सिन्धु घाटी सभ्यता के लोग किन किन धातुओं के बारे में जानते थे? तो बस सोचता सिटी। क्या याद रखना है? सोचता सिटी। सो से क्या है अपना? सोना, च से चांदी, त से तांबा, सी से सीसा और टी से टीन। सोचता सिटी के बारे में जानते थे। लेकिन एक चीज़ अपने को याद रखना है क्या, कि उन लोग लोहे को नहीं जानते थे। उन लोग क्या है, लोहे से अपरिचित थे। ठीक है, सिंपल सा ट्रिक है। दो ट्रिक बस बताया। खुदाई में क्या क्या मिला है, एक तो राम जी और दूसरा क्या है, उन लोग किस धातु के बारे में जानते थे तो सोचता सिटी। ठीक है, जब मैं सिन्धु घाटी सभ्यता का पहला वीडियो डाला था तो मैं आप लोग को बोला था कि मैं जैसे ही मोहनजोदड़ो का एक ट्रिक डालूंगा, इतना सिंपल सा ट्रिक है, एकदम देखेंगे और याद हो जाने वाला है अपने को। देखिए मोहनजोदड़ो बहुत ही क्लियर तरीके से अपने माइंड में छप जाएगा। इस ट्रिक को बस ध्यान से देखना और समझना अच्छे से। यहाँ पे क्या लिखा हूँ, मोहनजोदड़ो। क्या लिखा हूँ, मोहनजोदड़ो। दड़ो का मतलब होता है मरना। दड़ो का मतलब क्या होता है, मरना। अब देखिए, अगर मान लीजिए कोई भी मर जाता है तो क्या करते हैं? अगर कोई मर जाएगा तो क्या किया जाता है, उसको अस्थि में लेकर के जाते हैं कि नहीं जाते हैं भाई? बताइए, अस्थि में लेकर के जाते हैं कि नहीं जाते हैं? कोई मरता है तो क्या करते हैं, उसको अस्थि में लेकर के जाते हैं। और जब अस्थि में लेकर के जाते हैं तो दो लोग क्या करते हैं, पीछे में रहते हैं, और दो लोग कहाँ रहते हैं, दो लोग आगे में रहते हैं। देखिए, कोई मरता है तो जब उसको अस्थि से लेकर के जाते हैं तो दो लोग कहाँ रहते हैं, पीछे, दो लोग आगे। मतलब ये जो है मोहनजोदड़ो का खोज कब हुआ था, तो 1922 में। कब हुआ है मोहनजोदड़ो का खोज, खुदाई, तो 1922 में। एकदम सिंपल सा है। देखो, अब कोई मरेगा तो अस्थि से लेकर के जाएंगे तो दो लोग कहाँ है आगे और दो लोग पीछे, तो 1922 में इसकी क्या हुई, खोज हुई। ठीक है, क्या होता है, अलग अलग धर्मों के हिसाब से है। जैसे कुछ धर्मों में क्या होता है, जैसे ले गए अस्थि से, उसके बाद क्या करते हैं, उसको दफना देते हैं। क्या करते हैं, उनको दफना देते हैं। मतलब क्या करते हैं, एक मृतकों का टीला बना देते हैं। क्या करते हैं, मृतकों का टीला बना देते हैं। टीला में फिर क्या करेंगे, हाँ ये आदमी फलाना तारीख को मरा और फलाना इसका नाम था, ये सब करके लिख देते हैं। कुछ धर्मों में ऐसा होता है। क्लियर है। तो मोहनजोदड़ो 1922 में क्या हुआ, इसका खुदाई हुआ और वहाँ से अपने को क्या मिला है, मृतकों का टीला। देखिए ये आदमी है, मरा है, तो इसको क्या किए हम लोगों ने, अस्थि से लेकर के गए और लेकर जाने के बाद कुछ धर्म में क्या करते हैं, उसके मृतकों का टीला बना देते हैं। कुछ धर्म क्या करते हैं, उसको जला देते हैं। कुछ धर्म में क्या कर देते हैं, उसको जला देते हैं। और जलाएंगे तो क्या बनेगा भाई, राख। जलाएंगे तो क्या बनेगा, राख। जलाएंगे तो क्या बनेगा, राख। तो मोहनजोदड़ो की खोज किसने किया है, या मोहनजोदड़ो की जो खुदाई हुआ था वो किसकी अध्यक्षता में हुआ था बोल सकते हैं हम लोग, तो राखल दास बनर्जी के।
राख से क्या याद रखना है अपने को? राखल दास बनर्जी। राख से क्या याद रखना है हम लोग को? राखल दास बनर्जी। अब देखो ये सब हो गया, उसके बाद क्या करना है, राख को लेते हैं और उसके बाद हम लोग एक अच्छे जगह पर जहाँ पर पानी वानी रहे वहाँ पर उसको विसर्जन करने के लिए जाते हैं कि नहीं राख को। तो जिस जगह पर जाओगे वो पाक पाक स्थान होना चाहिए। पाक स्थान मतलब एकदम अच्छा पवित्र जगह होना चाहिए। तो मोहनजोदड़ो कहाँ पर है? मोहनजोदड़ो कहाँ पर है भाई? मोहनजोदड़ो है अपना पाक, मतलब पाकिस्तान में है। मोहनजोदड़ो कहाँ है? तो मोहनजोदड़ो है पाकिस्तान में। मोहनजोदड़ो कहाँ है? पाकिस्तान में, ठीक है। देखिए राख है, राख को लेकर के गए, कहाँ गए हम लोग? एक पवित्र स्थान में। पवित्र स्थान मतलब पाकिस्तान। मोहनजोदड़ो कहाँ है? पाकिस्तान में है। उसके बाद क्या है, देखो जब कोई मरता है तो जब नहाने जाते हैं तो क्या सीधा सीधा चलते हैं ना, सीधा सीधा चलते हैं कि नहीं भाई? तो सीधा सीधा गए नहाने के लिए, तो नहाने के लिए अब बहुत सारे लोग आए हैं, तो स्नानागार कैसा होगा? बृहद स्नानागार। स्नानागार कैसा होगा? बृहद स्नानागार। तो जो मोहनजोदड़ो में ही बृहद स्नानागार मिला है। बृहद स्नानागार कहाँ मिला हमको? तो मोहनजोदड़ो मिला है। अब देखो सब कोई सीधा सीधा नहाने के लिए आते हैं, तो ये कौन सी नदी होगी? सिंधु नदी। सब कोई सीधा सीधा नहाने आए हैं ना भाई, तो ये कौन सी नदी है? ये नदी है अपनी सिंधु नदी, ठीक है, याद रखना है ये कौन सी नदी है? सिंधु नदी है, ठीक है। अब देखिए नहा लिए, उसके बाद फिर क्या होता है? दशगात्र होता है। दशगात्र में क्या करेंगे? खाना खाने के लिए बुलाएंगे सब कोई को। सब कोई को क्या करेंगे? खाना खाने के लिए बुलाएंगे। तो क्या छोटे मोटे जगह पर खाना खिला दोगे भाई? बड़ा या अन्नागार चाहिए। क्या चाहिए? बड़ा अन्नागार। तो बृहद अन्नागार कहाँ से मिले हैं? तो मोहनजोदड़ो से ही मिला है। बृहद अन्नागार कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से मिला है। उसके बाद क्या होता है, तेरहवीं के दिन जो भी मतलब जैसे मान लो अगर कोई पुत्र मरा है तो, या मान लो कोई पिता मरा है, तो उसका जो बड़ा बेटा है उसके सिर पे क्या बांधते हैं हम लोग? एक पगड़ी बांधते हैं। पगड़ी बांधते हैं कि नहीं बांधते हैं? तो वो पगड़ी किसका है? सूती वस्त्र का पगड़ी बांधा गया है। किस वस्त्र का पगड़ी बांधा गया है? सूती वस्त्र का पगड़ी बांधा गया है। मतलब क्या है, सूती वस्त्र के भी प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो मोहनजोदड़ो से मिले हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा ट्रिक था, एक बार और रिपीट कर रहा हूँ मैं ये सब याद रखने के लिए। देखिए मोहनजोदड़ो कायदे से पूछता है, मोहनजोदड़ो का मतलब क्या होता है? तो मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो का मतलब क्या होता है? मृतकों का टीला। अब देखो ये मर गया है तो इसको क्या करेंगे हम लोग? अस्थि में लेकर के जाएंगे। जब अस्थि में लेकर के जाते हैं तो दो लोग पीछे और दो लोग कहाँ हैं? आगे हैं। तो दो और दो क्या हो गया? बाईस। तो मोहनजोदड़ो की खुदाई कब हुई थी? तो 1922 में। मोहनजोदड़ो की खुदाई कब हुआ है? 1922 में। क्या करते हैं वो अस्थि से लेकर के गए। उसके बाद कुछ धर्म में क्या किया जाता है? उसको दफनाया जाता है। कुछ धर्म में क्या करते हैं? उसको दफनाते हैं। तो मतलब मृतकों का टीला भी कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से मिला है।
और कुछ धर्मों में क्या किया जाता है, उसको जला दिया जाता है। जलाओगे तो क्या बनेगा, राख। जलाओगे तो क्या बनेगा, राख बनेगा। तो राख से अपने को याद रखना है कि मोहनजोदड़ो की खुदाई किसके नेतृत्व में हुआ था, तो राखल दास बनर्जी के। किसके नेतृत्व में हुआ था, राखल दास बनर्जी के नेतृत्व में। अब देखो ये राख बना, तो राख को ठंडा करने के लिए जाते हो ना भाई समुद्र नदी में, पवित्र नदी में जाते हैं, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक स्थान चुनना पड़ेगा हमको। तो उस स्थान में क्या होना चाहिए, वो स्थान एकदम पवित्र होना चाहिए। कैसा स्थान होना चाहिए, वो एकदम पाक स्थान होना चाहिए। तो मोहनजोदड़ो कहाँ पर है, पाकिस्तान में है। और देखो जब नहाने के लिए जाते हैं तो सब कोई सीधा सीधा चलते हैं कि नहीं चलते हैं, सीधा सीधा चलते हैं। तो सीधा सीधा जाएंगे तो किस नदी में जाएंगे, सिंधु नदी में। सिंधु नदी में सब कोई नहाने के लिए गए, मतलब बृहद स्नानागार भी कहाँ से मिला है, मोहनजोदड़ो से ही मिला है, ठीक है। उसके बाद फिर तेरहवीं के दिन खाना खिला रहे हैं, मतलब क्या है, बृहद अन्नागार है। बृहद स्नानागार में नहा लिए, बृहद अन्नागार में क्या किए, खाना खा लिए। बृहद स्नानागार भी मोहनजोदड़ो में ही मिला है, बृहद अन्नागार भी मोहनजोदड़ो में ही मिला है, और सूती वस्त्र के भी कहाँ मिला है, मोहनजोदड़ो में ही मिला है, ठीक है। दोस्तों मैंने अपने पिछले वीडियो में 50 एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 50 एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाले थे। साथ ही साथ क्या है, सिंधु घाटी की सभ्यता का बेसिक चीज़ों को पूरा का पूरा बताया था। क्लियर है? तो जिन लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा होगा, लगभग आधा घंटा का वीडियो था वो, तो कृपया जा कर के उस पहले वीडियो को देख ले। ये सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा वीडियो है। अगर ये चैनल आप लोग को पसंद आ रहा हो, मेरे द्वारा बताया गया ट्रिक अगर आप लोग को पसंद आ रहा है, क्या है, अगर हम लोग इस तरीके से पढ़ेंगे तो हमको गारंटी याद रहेगा। मैं पूरा का पूरा देखिए, अगर आप मेरा पहला वीडियो जा करके देखोगे तो 50 एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया हूँ, साथ ही साथ सिंधु घाटी सभ्यता का पूरा डिटेल में बताया हूँ, ठीक है। तो ये दो वीडियो में अपना सिंधु घाटी सभ्यता पूरा का पूरा खत्म हो गया। 50 एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे पिछले वीडियो में, जाकर के उसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा। अगर ये मेरा द्वारा बताया गया अच्छा लग रहा है तो कृपया करके आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे क्या होगा, मैं जो भी वीडियो डालूंगा वो आप लोग को तुरंत नोटिफिकेशन पता चल जाएगा अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं। और साथ ही साथ क्या करना है, बगल में बेल आइकॉन होता है उसको भी आप लोग क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। और एक चीज़ और बोलना चाह रहा हूँ, प्लीज़ जितना हो सके मेरे वीडियोस को शेयर करिए, क्योंकि मैं ये सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए ही कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मैं पहुँच सकूँ और जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का मदद हो सके, ठीक है। Thank you दोस्तों। और आप लोग एक चीज़ कर सकते हैं, आप लोग जितना कमेंट करेंगे उस हिसाब से मैं भी जानूंगा। अगर मुझ में कुछ गलतियां हैं तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर मेरा पहल आपको अच्छा लग रहा है तो भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। Thank you.